हेलो एवरीवन, मैं हूं धर्मेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Dktechno52 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का मेरा कंटेंट है राशन कार्ड ई केवाईसी को लेकर के। दोस्तों ई केवाईसी का नया अपडेट क्या है, क्या लास्ट डेट है, किसको ई केवाईसी करवाना चाहिए, किसको नहीं करवाना चाहिए। तो बता दूं दोस्तों कि ई केवाईसी करने का दो तीन प्रक्रिया मैं आपको बताऊंगा। आप ऑफलाइन कैसे ई केवाईसी कर सकते हैं और ऑनलाइन कैसे आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्या इसका हेल्पलाइन नंबर है, क्या हेल्प डेस्क है, सरकार कौन सा वेबसाइट लॉन्च किया है ई केवाईसी करने के लिए, सारा कुछ इस Video में आपको मिलेगा दोस्तों। आ, तो कौन पात्र होंगे राशन कार्ड के लिए, कौन अपात्र होंगे, सारा कुछ मैं आज इस Video में बताऊंगा दोस्तों। तो चलिए हम Video को स्किप नहीं करिएगा दोस्तों, Video को फटाफट शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, भारत सरकार यह अपडेट ला दिया है कि भारत में जितने भी राशन कार्ड होल्डर हैं उनको ई केवाईसी करवाना ही पड़ेगा, मैंडेटरी कर दिए हैं, ऑप्शनल नाम का कोई चीज़ नहीं है। आपको यदि राशन लेना है लंबे टाइम तक तो आपको ई केवाईसी करवाना होगा और गवर्नमेंट का ऐसा आदेश है कि ई केवाईसी नहीं तो राशन नहीं। दरअसल हो क्या रहा है दोस्तों कि फर्जीवाड़े का पता लगाने के लिए हमारी सरकार माननीय सम्मानीय प्राइम मिनिस्टर मोदी जी यह नए नियम को लेकर के आए हैं कि जो भी ई केवाईसी करवाएगा तो हम उसका पता लगा पाएंगे कि वाकई में क्या वह जेन्युइन बंदा है, पात्र है राशन के लिए अथवा अपात्र है। अपात्रता अपात्रता की पहचान ई केवाईसी से हो जाएगी दोस्तों। इसकी लास्ट डेट है तीस तारीख, तीस सितंबर 2024। इससे पहले आप अपना ई केवाईसी करवा लें। <clears throat> अब बात आती है दोस्तों कि ई केवाईसी में क्या पता चलेगा। देखिए मान लीजिए आज 12 से 13, 14, 15 समथिंग साल हो गया है, 15 साल, जो कि राशन कार्ड की गणना अभी हमारी सरकार नहीं कर पाई है। 12-13 वर्ष विगत मतलब बीत चुका है तभी गणना हुआ था। इसके अंतराल में आ, कौन आ, मतलब कि पैसे वाला बन गया, कौन निर्धन बन गया, किसकी मृत्यु हो गई, किसकी शादी हो गई, सब कुछ वहाँ पता लगा रही। ऐसे लोग भी हैं जिनका जो मृत्यु हो गई है वह भी राशन ले रहे हैं, तो ई केवाईसी के दौरान पता चल जाएगा कि आप I T R पे ही हैं या पेंशन भोगी हैं या ज़रूरत से ज़्यादा आपके पास संपत्ति है या ज़रूरत से ज़्यादा सरकार के मानक और मापदंड से ज़्यादा आपके पास पैसे आ रहे हैं, विदेश से डॉलर में पैसे आ रहे हैं, या फिर आप चार चक्के से ऊपर जितनी भी गाड़ियां उसके लाइसेंसधारी हैं, आग्नेय अस्त्र अस्त्र शस्त्र का आपके पास लाइसेंस है, या फिर ज़मीन जायदाद अधिक है दोस्तों, और इसके बाद जीएसटी आपके पास है या फिर आईटीआर पे ही है, या आपकी शादी हो गई है, लड़की चली गई है, लेकिन राशन ले रहे हैं, ठीक है दोस्तों, तो गवर्नमेंट इस चीज़ का पता लगा पाएगी कि बंदा है कि नहीं है या जेन्युइन है कि नहीं है। तो आप अपना e-kyc ज़रूर करवाएं दोस्तों, लापरवाही न करें। और लापरवाही करते हैं तो 30 सितंबर के बाद हो सकता है कि आपको आ, मतलब कि टेढ़ी खीर पकानी पड़ेगी, क्योंकि e-kyc नहीं होगा तो आपका राशन कार्ड होल्ड कर दिया जाएगा और राशन बंद भी कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, e-kyc करने के लिए कोई ऑनलाइन प्रक्रिया नहीं है सिवाय ऑफलाइन के। ऑफलाइन में ही आप अपना e-kyc करवा सकते हैं दोस्तों। आप अपने नज़दीकी दुकानदार के पास जाएंगे और जितने भी आपके राशन कार्ड में मान लिया जाए पांच लोग हैं तो पांचों लोगों को, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, वयस्क हों, प्रौढ़ हों, कोई भी हो, पांच आदमी हैं, सपोज that पांच आदमी हैं, तो पांच आदमी को नज़दीकी दुकानदार के पास जाना होगा, वहाँ बारी बारी से अपना फिंगरप्रिंट दे करके e-kyc करवाना होगा। गवर्नमेंट का ऐसा अपडेट है कि अब हर तीन सौ पैंसठ दिन के बाद e-kyc होगी, जिसमें साल भर में किसकी क्या कंडीशन है उसको वह अवगत हो सके। पीडीएस मशीन में फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक दे करके आप अपनी e-kyc करवा सकते हैं दोस्तों। वहीं और कोई ऑनलाइन व्यवस्था नहीं है। हाँ, एक उपाय है, यदि आप गांव से बाहर रहते हैं, मान लीजिए आपके राशन कार्ड में पांच लोग हैं, तीन लोग यहाँ गांव में रहते हैं जो कि नज़दीकी कोटा कोटेदार दुकानदार से e-kyc अपना करवा लिए, और दो लोग मान लीजिए आप महाराष्ट्र या तेलंगाना, उत्तराखंड कहीं भी रहते हैं दोस्तों, तो वहाँ क्या करेंगी, वह वह भी अपने नज़दीकी जो कोटेदार हैं one nation one ration card के तहत वह अपनी e-kyc करवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब जैसे कि देखिए हमारा घर सौभाग्य से ऐसे जगह पे है जो कि हम जाएंगे दोस्तों तो चार कोटेदार जो राशन दुकानदार हैं जन वितरण प्रणाली केंद्र वाले, उनके पास जब मैं गया दोस्तों तो हम बोले क्या भैया केवाईसी हो रही है? तो बोले हाँ यार केवाईसी तो हो रही है, लेकिन अभी बहुत भीड़ भाड़ चल रही है। हम बोले दस मिनट थोड़ा बात कर लीजिए। तो दो तीन कोटेदार के पास तो बहुत भीड़ था, एक के पास खाली था दोस्तों। तो वहाँ हमारी काफ़ी लंबी बातचीत हुई केवाईसी को लेकर के। तो बोले कि e-kyc, हम बोले कितना परसेंट पे अभी e-kyc चल रहा है, तो बोल रहे हैं समथिंग साठ पर साठ से पैंसठ परसेंट लोग अपनी अभी तक e-kyc करवा चुके हैं। तो हम बोले यार लास्ट डेट तो 30 सितंबर 2024 है। तो वह बोल रहे हैं कि अपना समझेगा लोग। तो बोले कि भैया अभी अभी तिरसठ चौंसठ लोगों का नाम ऑटोमेटिक पता नहीं कैसे कट गया है। तो देखिए ऐसे ही मतलब कमी आएगी दोस्तों, 30 सितंबर के बाद हो जाए दोस्तों तो आप अपनी e-kyc करवा लें। अब हम कोटेदार के लिए बात करते हैं दोस्तों कि कोटेदार का भी हमारे पास बहुत, वह हमसे पूछ रहे हैं कि यार आप तो वीडियो बनाते हैं, तो हम जब e-kyc करने जा रहे हैं तो यह एक पॉपअप आ जा रहा है कि ई के वाई सी को लेकर के यहाँ हम स्क्रीन में लगा देते हैं दोस्तों, आप इसको पढ़ लीजिएगा यह क्या है। इसको जैसे ओके करते हैं तो वह बैक कर देता है। देखिए दोस्तों, यह पीडीएस मशीन का स्क्रीनशॉट है। गवर्नमेंट का ऐसा अपडेट है कि जब सुबह नौ बजे से लेकर के दोपहर बारह या दो बजे तक जब आप राशन वितरण कर रहे होते हैं उस वक्त ई के वाई सी की प्रक्रिया ठप रहती है। वही मतलब कि ऑनलाइन ही जहां से सर्वर चलता है वहीं से उसको बंद किया जाता है अधिकारियों के द्वारा। तो आप इसको मतलब जो कोटेदार हैं, मेरे बात को मान लें कि आप जब राशन वितरण का टाइम रहता है उस वक्त ई के वाई सी की प्रक्रिया आप नहीं कर पाएंगे। तो I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा दोस्तों। कोटेदार यदि आप हैं तो आपके लिए भी यह Video है, आप परेशान न हो। जब आप यह मतलब कि एक तारीख से लेकर के पंद्रह तारीख तक, कहीं कहीं पंद्रह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक, मतलब जहां का जैसा नियम हो राशन बांटने का दोस्तों, तो आप बात को समझ गए होंगे दोस्तों। ई के वाई सी आप जरूर करवा लें। एक आदमी हमें कमेंट किया कि सर हमारे दो आदमी तो विदेश में रहते हैं, तो कैसे उनके राशन कार्ड की ई के वाई सी होगी। देखिए विदेश में रहते हैं तो वह ज़रूरी नहीं है कि अरबपति होंगे दोस्तों, गरीब लोग भी हमारे देश के विदेश करते हैं दोस्तों। तो एक उनका एक ही उपाय है। आप लोग भी मेरे Video को देख रहे हैं दोस्तों, आपके भी कोई यदि अदर कंट्री में रहते हैं तो वह घर आएंगे तभी उनका ई के वाई सी हो पाएगा और कोई उपाय नहीं है दोस्तों। तो आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि अभी तक आपने ई के वाई सी नहीं करवाया है तो आप अपने राशन कार्ड की ई के वाई सी करवाएं, क्योंकि सरकार आप बहुत सारा चीज़ ला रही है। जैसे अभी लाल कार्ड पे चीनी भी दिया जा रहा है किसी किसी राज्य में, और किसी किसी राज्य में बाजरा और इसके बाद तेल, दलहन, नमक, दाल, चना और उत्तर प्रदेश में भी दिया गया है दोस्तों। तो अभी क्या हो रहा है कि चावल और गेहूं मिल रहा है दोस्तों, आने वाले समय में हो सकता है दाल भी मिले, तेल भी मिले, इसके बाद क्या बोलते हैं कि ये नमक भी मिले, चीनी भी मिले और गेहूं चावल तो मिल रहा है, बाजरा के राशन आपको मिल सकते हैं, नाना प्रकार का फायदा हो सकता है। तो आप लापरवाही न करें दोस्तों, और वादा करें कि मेरा Video देखने के बाद आप लापरवाही नहीं करेंगे, आप अपने राशन कार्ड की ई के वाई सी अवश्य करवाएंगे दोस्तों। और कोई राशन कार्ड रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम होता है दोस्तों, आपके राशन कार्ड का नाम कट गया है तो आप हमारे इस Video को देख लीजिएगा, मैंने इस पर बनाया है Video कि राशन कार्ड में नाम अपना कैसे जोड़ें। और नए मेंबर का नाम आप राशन कार्ड में जोड़ना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे इस Video को देख लीजिएगा। इस पे हम बनाए हैं Video कि 2.0 को लॉगिन करके आप प्ले स्टोर पे जाइएगा, 2.0 मेरा राशन लॉगिन करिएगा। लॉगिन में आपको कोई समस्या हो रही उस पर भी मैं Video बनाया हूं दोस्तों, तो आप हमारे इस Video को देख लीजिएगा, लॉगिन की समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। हाँ, ई के वाई सी जरूर करवा लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।